हम बनाने वाले हैं आलू का पराठा। आलू का पराठा तो हम सभी का फेवरेट होता है, लेकिन ये उत्तर भारत की बहुत ही ज़्यादा जानी मानी और पसंद की जाने वाली डिश है। शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। आलू का पराठा बनाने के लिए हमें सबसे पहले आटा लगाना होता है। आटा लगाने के लिए आपको इसमें थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा नमक डालना है। इसका ध्यान रखें कि आपका जो आटा है बहुत ही सॉफ्ट और नरम होना चाहिए। हमें उबले हुए आलू लेने हैं, हमने इसको कद्दूकस कर लिया है, आप चाहे तो मैश भी कर सकते हैं। इसके बाद हमने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च डाली है, फिर धनिया पाउडर है, गरम मसाला डाला है। इसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालने वाले हैं। इसे दो हरी मिर्च है जिसको हमने छोटा बारीक काट के डाला है। इसके बाद हमने कूटी हुई लाल मिर्च जिसको हम लोग चिली फ्लेक्स बोलते हैं वो डाली है। फिर एक चम्मच अमचूर डाला है और दो चार जो दाने होते हैं कड़क पत्ते के वो डाल दिए हैं। उसके बाद हमने धनिया पत्ती को बारीक काट के इसमें डाला है। हमने थोड़ा सा काला जीरा ऐड किया है। काला जीरा ऐड करने से इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन आता है। हम लोग इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। जो आटा लगाया था उसे 10-15 मिनट का रेस्ट दिया है। उसके बाद हम लोग जो है इसके पराठे बनाना शुरू कर देंगे। हमारा जो आलू है उसमें सारे मसाले अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम लोग पराठा बनाना शुरू करेंगे। पराठा बनाने के लिए हम जो आटा लगाते हैं ना वो नरम लगाना चाहिए। नरम होने से हमारी जो स्टफिंग या आलू हमने तैयार कर रखे हैं ना वो इसमें से बाहर नहीं निकलते हैं, तो इसे बेलना भी बहुत आसान होता है। तो आलू का पराठा बहुत तरीक़ों से बनाया जाता है, लेकिन ये तरीका बहुत ही ज़्यादा इजी है और खाने में तो पूछिए ही नहीं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। ये रेसिपी एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। बनाना इतना आसान है कि आप इसे सुबह नाश्ते में या रात को खाने में भी बना सकते हैं। आलू का पराठा परोसने के लिए आप दही, टमाटर की चटनी, हरी चटनी या तो आप रायता, इन सारी चीज़ों के साथ में आप इसे परोस सकते हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया या नहीं? यदि नहीं तो अभी तुरंत नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करें और हाँ, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो ये पराठा है, हम लोग इसे पहले तवे पर डालेंगे और एक तरह अच्छी तरह से सिकने देंगे। एक तरफ से पराठा सिक जाए तो हम लोग दूसरी तरफ पलट के इस पर तेल लगा लें। हमें इसे दो तीन मिनट अच्छी तरह से सेकना है और हमारा पराठा बनके तैयार हो जाएगा। इस रेसिपी को एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और यदि कोई सजेशन देना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। हम इसी प्रकार की इंस्टेंट रेसिपीज़ अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप आगे और कौन सी रेसिपीज़ देखना पसंद करेंगे।